जिस तरह से शेर को जंगल कराजा कहा जाता है ठीक उसी तरह लोग सदियों से एगल को आसमान कराजा कहते हैं एक ऐसा राजा जिसने शिकार के मामले में दुनिया भर में अपनी थाक जमा रखी है आसमान में मन्रातेस यमदूत का हाफ जंगल पर रहने वाले शेर से लेकर पानी में तरने वाले मगर बच और यहां तक यह आसमान में उड़ने वाले पक्षियों को भी है और हो भी क्यों ना एक ऐगल के चंगल से किसी का भी बचना बहुत ही मश्किल है आज के इस वीडियो में हम आपको दस ऐसे ही भयानक इगल अटाक्स दिखाएंगे जिनने देखकर आप भी इनके फैन बन जाएंगे नमबर टेन स्टेलर सी इगल अटाक्स किटी वेक बर्ड्स स्टेलर सी इगल दुनिया के सबसे बड़े इगल में गिना जाता है और ये उड़ते हुए भी काफी आसानी से शिकार कर लेता है जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि यहां पर किटी वेक बर्ड्स अंडे देने के लिए बड़ी तादात में जमा हुए हैं और तभी आस्मान में नजर आता है एक स्टेलर सी इगल जैसे इसकी नजर इन पक्षियों पर पड़ती है वैसे ही आसमान में अपने साड़े छे फीट लंबे पंकों को फैला कर घूमते हुए शिकार के सही मौके का इंतजार करने लगता है और जैसे वो मौका आता है यह एक बुलिट की तरह नीची आता है और उनमें से एक बर्ड को पकड़ने की कोशिश करता है लेकिन किटी वेक बर्ड को भी इस एगल के बारे में फली भाती पता है इसे वे जैसे ही वो अपनी तरफ आते हुए इस खत्रे को देखते हैं वे सभी बचाओ के लेक साथ मिलकर उड़ने लगते हैं ताकि एगल कन्फ्यूस हो चाए उनकी चाल काम आती है और कुछ देर के लिए ऐसा होता भी है मगर एगल भी उनकी चाला की पकड़ लेता है और एक किटी वेक पर अपने पंजों से छपटा माता है एगल के पंजे नुकीले और काफी ताक्तवर होते हैं इसी वज़े से एगल पड़ी आसानी से इस पकशी को पकल कर वहां से चला जाता है इगल के सबसे बड़ा वेपन उसकी शानदार आखें होती हैं जिनकी मदद से ये अपने शिकार को लगबख 15,000 फीट की दूरी से भी आसानी से देख सकता है यानि कि इतने में आप एक के उपर एक करके लगबख 6 बुर्ज खलीफा करे कर सकते हैं और इसी पैनी नजर से ये इगल समुदर में तेरते हुए इस साप को देख लेता है ये साप अपने आप में बहुत खतरनाक है और इससे पंगा लेना पिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला है वहीं ये इगल हवा के छूंके की तरह आता है और इस जहरीले साप को ठाकर फरार हो जाता है आपको बता दें कि समुदरी साप की लंबाई लगबग तीन से पाच फीट के बीच में है और इससे संभालना इगल के लिए भी कठेन उने वाला है मगर उसके बावजूद भी ये इगल साप को ठाकर बड़े आसानी से और जाता है साप हवा में खुद को छड़ाने की बहुत कोशिश करता है लेकिन इगल की पकड़ इतनी मजबूत है कि साप चाकर भी कुछ नहीं कर पाता और फिर इगल इस साप को अपने खोंसले में ले जाता है जा वो से अपने बच्चों के साथ बड़े मज़े से खाता है वैसे तो मार्शल इगल को आफरिका का सबसे बड़ा इगल माना चाता है मगर एक मौनिटर लिज़र्ड के सामने ये जरा साही लगता है उसके बावजूद भी इस मार्शल एगल ने एक मॉनिटर लिजर्ड मार गिराया है मॉनिटर लिजर्ड की लंबाई लगबग 8 फीट तक होती है यानि एक एक आम इनसान से भी ज्यादा लेकिन इस एगल के सामने उसकी एक नहीं चली आप इस वीडियो में देख सकते है कि कैसे इस एगल ने इतने विशाल जानवर को अपने पंजों से दबोच रखा है मॉनिटर लिजर्ड खुद को बचाने की कुछ नाकाम कोशिशें करता तो है लेकिन एगल उसको बच के निकलने का एक भी मौखा नहीं देता कभी इगल उसके शरीर को अपनी चोच से नोच कर खाने लगता है तो कभी उसे अपने नाखुन से पकड़ कर कूटता है देखकर तो लगता है कि आज तो ये इगल अच्छा खासा लंच करेगा आपने तो अल्रेडी देखे लिया है कि इगल दूसरे पक्षियों को मारने से बिल्कुल भी नहीं कत्रा था ऐसा है कुछ यहां भी होने वाला है यहां क्रेइन पक्षियों का एक बहुत बड़ा सा ग्रोप उड़ता हुआ जा रहा है और तवी वहाँ पर दो इगल आ जाते हैं उन दो इगल को देखते ही क्रेइन समझ जाते हैं कि उनके मौत का फरमाल लेकर आये हैं वो दो इगल दरसल एक बच्चे क्रेइन का शिकार करने के फिराक में है इगल चाहे जितना भी ताकत वर क्यों ना हो एक बड़े और जवान क्रेइन का शिकार वो हवा में नहीं कर सकते हैं क्योंकि क्रेइन पक्षी काफी फुर्थीले होते हैं मगर ये दो इगल भी बहुत मझे हुए शिकारी जान पड़ते हैं इसलिए वो एक यंग क्रेइन को अपने छुन से अलग करने में भी खामयाब हो जाते हैं जैसे ही वो क्रेइन अलग होता है एक इगल बुलिट की थरा आता है और उसे अपने चोंच से पकड़ लेता है वैसे तो इगल बहुत सारा वजन लेकर उड़ सकता है लेकिन फिर भी इस क्रेइन को लेकर उड़ने में उसे थोड़ी दिक्कत होती है और वो नीचे गरने लगता है लेकिन कुछी तेर में फिर से वो क्रेइन को लेकर रवाना हो जाता है जान्वरों के बच्चे इगल के सबसे पसंदिदा खानों में से एक होते हैं क्युंकि उनका शिकार करने में इसे ज्यादा मेहनत मशक्त नहीं करने पड़ती और शायद वो खाने में ज्यादा टेस्टी भी होते होंगे अब अगर वो बच्चा किसी बकरी का हो तो बात ही कुछ अलग है क्यूंकि खाना भी ज्यादा स्वाद में भी अच्छा यहां इस इगल को आसमान में मंटराते देख ये बेबी माउंटिन गोट्स डर के मारे भाग रहे हैं लेकिन ये इगल उन पर तब तक हमला नहीं करेगा जब तक ये छुंड में हैं वो बस अभी इन बकरीयों के अंदर अपना खाफ पैदा कर रहा है ताकि वो सब अपनी चा कार को लेकर उनने वे इस इगल को कुछ भी ठिकत नहीं हो रही ये मासूम बकरी आज इस इगल और इसके पूरे परिवार का खाना बनने वाला है नमबर फाइव इगल अटाक लाइन वैसे तो इगल काफी ज्यादा खतराख है लेकिन अगर उसका सामना चंगल के राजा श शिकारी बाने जाते हैं इन दोनों के अंदर अपने शिकार को धर पटकने की अमेजिंग स्किल्स हैं अब इस वीडियो में अगर हम देखें तो दोनों ही लड़ने की फिराग में और जब लडाई शुरू होती है तो मामला 50-50 का दिखाई देता है लेकिन शेर अपने इगल के छोड़कर वहां से आ जाता है नमबर फोर गोल्डन इगल वर्स चैक रापट गोल्डन इगल इगल के सबसे खुंखार प्रजातियों में से एक माना जाता है और इसकी शिकार करने की तकनीक दिला जवाब है जब यह किसी शिकार को देखते हैं तो अपने पंक खो भी रफतार कुछ कम नहीं होती और यह लगबक 64 किलोमीटर को दिखंटे की स्पीट से खुद को बचाने के लिए भागता है यह जाडियों में से भागते हुए खुद को बचाने की बहुत कोशिश करता है लेकिन इगल भी छोड़ने वालों में से नहीं है वो इसका पीछ में एक और कोल्टन इगल एक हेर का शिकार करने वाला है यह मासूम से हेर्स इस खतराक इगल को देखकर कुछ देर के लिए फ्रीज हो जाते हैं उन्हें इस वक्त कुछ समझ नहीं आरा कि वह क्या करें इसलिए अपनी जान बचाने के लिए दर दर भागना शुरू कर देत हैं लेकिन शाते रीगल हवा में अपने पंक लहराते हुए तेजी से इनका पीछा करता है वहीं दूसरी तरफ हेर भे खुद को बचाने की हर मुम्किन कोशिश में लगा है लेकिन वह स्याता दिता खुद को नहीं बचा पाता और आखिर का रीगल के जंगल में फंस ही जा है आपको बता दें कि इनके पंजों के नाखुनों की क्रेट हम इंसानों के नाखुनों से लगबख 10 कुना ज्यादा स्प्रॉंग होती है एक गोल्डन एगल अपने पंजों की पकड़ से लगबख 750 PSI तक का फोर्स लगा सकते हैं जो कि कि किसी भी चानवर को बेहाल करने ह के लिए काफी होता है नमबर टू इगल अटाक्स इगल अब तक तो आप समझी गए होंगे कि इगल कितना खतरनाक होता है लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि अगर किसी इगल का सामना किसी दूसरे इगल से हो जाए तो क्या होगा कौन जीतेगा यह चंग तो आई दिखा देते हैं आपको इस वीडियो में एक इगल समंदर से एक मचली का शिकार करने के फिराग में आया है लेकिन अले के लिए आज इसने अपने शिकार के लिए हलत जगा चुन ली यहाँ पर दो इगल पहले से ही मौजूद है जिनका इस पूरे एरिया पर राख चलता है यह अ मुद्र से मचली को दबोच कर जाने लगता है पिर पर बैठे वे दोनों इगल उस अकेले इगल से अपने इलाके के शिकार को छीनने के लिए हवा में उड़ते हैं उनमें से सीधा जाकर इस इगल पर हमला कर देता है जिसके बाद चुरू होती है आसमान के राजाओं के ब कई लोग हारपी इगल को इगल में सबसे खतनाक और खुखार शिकारी भी मानते हैं और ये इगल ज्यादा तर अपना शिकार पेड़ पौधों और जंगल के बीच करते हैं ठीक वैसे ही जैसे आज ये हारपी इगल एक बंदर का शिकार करने के लिए आया है इस पेड़ प का मिले और उन पर छपटा मारे लेकिन उनमें से एक बंदर की नजर इगल पर गई वो से देखकर ठीरे से वहां से खिसकने की कोशिश कर रहा है लेकिन तबी हारपी इगल बड़ी तेजी से उड़ते हुए आता है और उसे उठाकर अपने खोसले के पास लेकर चला जाता ह जिसके बाद इस एगल का बच्चा इस बंदर को चीर फार कर खा जाता है एगल जैसा खतरनाक पक्षी आपको शायद ही कहीं देखने को मिले चाहिए वो एगल की जिस भी प्रजाती का हो एक बात तो पक्की है अगर इनको अपना शिकार देख जाए तो शिकार किये बिना उसे छोड़ते नहीं है तो कैसी लगी आपको एगल का शिकार करने की वीडियो हमें कॉमेंट करके सुरू पताएं वीडियो को अभी क्या भी लाइक कीजिए और ऐसी और बज़िदार वीडियो से एकने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करके पहला इकन दोलाना मत भू कि अजड़ आपके लाइक है याई एकन दोलाना मत लगना मत भी लाहता है कि अआड़ा जादियो हमें पहला था वीडियो के लाइक है?